कल के लेसन में आपने सीखा था कि कैसे आप ब्रांड अवेयरनेस एड बना सकते हो, है ना। तो हमने कल पूरी स्टार्टिंग से लेके एंड तक ब्रांड अवेयरनेस की एड बनाना सीखा था। कल के जो कैंपेन हमने बनाया था उसमें हमने बनाया क्या था, तो हमने बनाया था एक कैंपेन, राइट, एक कैंपेन, और इस कैंपेन के अंदर हमने बनाया था वन एड सेट, और इस एड सेट के अंदर हमने बनाई थी एक एड, ठीक है। ये सिंपल काम कल के लेसन में हमने किया था। आज के लेसन में हम क्या करेंगे, जो कल हमने कैंपेन बनाया था उसी कैंपेन के अंदर हम बनाएंगे multiple ad sets, multiple ad sets, ठीक है। और हर एड सेट के अंदर हम बनाएंगे मल्टीपल एड, हर एड सेट के अंदर हम बनाएंगे मल्टीपल एड। जब भी आप नया कैंपेन स्टार्ट करते हो तो मेक श्योर कि आपके पास चार से पांच एड्स हैं, चार से पांच एड्स हैं, ताकि आप ये देख सको कि कौन सी एड बेस्ट परफॉर्म कर रही है और जो बेस्ट परफॉर्म कर रही है उसको आप कंटिन्यू कर सको, ठीक है जी। बहुत ही सिंपल। तो आज का आपने समझ लिया कि हमें करना क्या है। अब हम चलिए ये काम करते हैं। तो ये रही मेरी कल की एड, अगर आपको याद हो ये एड थी मेरी ब्रांड अवेयरनेस वाली, तो आप देख सकते हो ये रहा मेरा कैंपेन, और इस कैंपेन के अंदर एक एड सेट और इस एड सेट के अंदर एक एड। अब मैं पहले क्या काम करता हूं, ये जो मेरा एक एड सेट बना हुआ है इस एड सेट के अंदर मैं और तीन नई एड्स बनाता हूं। अभी इस एड सेट के अंदर आप यहां देखो कैंपेन क्या नाम है, जनवरी 15 ब्रांड अवेयरनेस, इसे क्लिक किया तो इसके अंदर एक एड सेट है जिसका नाम है बॉडी बिल्डिंग 18 टू 24, और इसके अंदर एक एड है which is image 1। अब मैं पहले इस एड सेट के अंदर तीन और एड्स बनाता हूं, ठीक है। तो क्या करना है, बहुत ही सिंपल, इसे क्लिक करो और यहां से डुप्लीकेट कर दो, सिंपल, और डुप्लीकेट, और इमेज 1 था इसका नाम चेंज करके कर देते हैं इमेज 2, और वापस आते हैं, और एडिट इमेज आ रहा है, आप देखो Facebook क्या कह रहा है कि your ad might not be approved, कह रहा है हरासमेंट और कुछ रेफरेंसेस दे रहा है कि पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर है, तो कह रहा है Facebook की माइट नॉट बी अप्रूव्ड, ठीक है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर ये डिसअप्रूव कर देगा देन हम Facebook से बात करेंगे कि भाई ऐसा क्यों डिसअप्रूव हुआ, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, नई ऐड बनाए इमेज टू, और पहले तो हम इमेज चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो एडिट इमेज और चेंज इमेज, और सपोज करो मैं यहाँ से दूसरी इमेज ले लेता हूँ, ये ले लेते हैं सपोज करो, या फिर क्या करें, तो एक काम करते हैं, इधर जाते हैं स्टॉक फोटोज में जाते हैं और मैं कर देता हूँ लजार सर्च, कुछ और ही आ गया, तो एक काम करते हैं फिर से बॉडी बिल्डिंग सर्च करते हैं, तो ये रहा, ये ले लो, ठीक है। दूसरी ऐड आ गई, दूसरी इमेज आ गई। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा काम करना है। अगर आप कंटेंट चेंज करना चाहते हो, कॉपी चेंज करना चाहते हो, तो आप यहां से कॉपी चेंज कर सकते हो। अगर आप हेडलाइन चेंज करना चाहते हो तो यहां से हेडलाइन चेंज कर सकते हो। अगर आप डिस्क्रिप्शन चेंज करना चाहते हो तो यहां से डिस्क्रिप्शन चेंज कर सकते हो। बहुत ही सिंपल। अगर यूआरएल चेंज करना है तो आप यहां से यूआरएल भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। हमें कुछ चेंज नहीं करना तो हम सिंपल करते हैं काम पब्लिश, ठीक है जी, बहुत ही आसान। तो अब आप देख सकते हो एक एड सेट है, उस एड सेट के अंदर मैंने बना ली है दो एड, ठीक है। उस एड सेट के अंदर मैंने बना ली है दो एड। वापस जाके हम चेक कर सकते हैं, कैंपेन्स में जाते हैं, ये रहा मेरा कैंपेन, ये रहा मेरा एड सेट और इसके अंदर दो ऐड आप देख सकते हो। तो अब हम एक और नया ऐड बनाते हैं इसी एड ग्रुप के अंदर। तो अगेन मैंने सिंपल कॉपी किया, देन मैंने किया डुप्लीकेट, देन मैंने किया अगेन डुप्लीकेट और इसको मैंने चेंज कर दिया, से मैंने कर दिया इमेज थ्री और अगेन फिर मैंने वैसे इमेज चेंज कर दी, ठीक है, चेंज इमेज करके जैसे पहले हमने किया था चेंज इमेज। और अगर आप सपोज मैं इस बार ये वाली इमेज यूज करना चाहता हूँ तो कंटिन्यू, और अगेन नीचे मुझे कॉपी वगैरह चेंज करना है तो मैं चेंज कर सकता हूँ और इसको मैं कर दूंगा पब्लिश, राइट। तो अब बन चुका है मेरे पास एक कैंपेन, उसके अंदर एक एड सेट और उसके अंदर मल्टीपल तीन एड्स मैं बना चुका हूं, ठीक है। एक और हम ऐड बना के देखेंगे, वो देखो कैसे बनाना है, बहुत ही आसान।
इसको क्लोज किया, वापस गए कैंपेन पे और कैंपेन सेलेक्ट किया हमने और देन हमने एड सेट सेलेक्ट किया। अभी तक हम डुप्लीकेट कर रहे थे, अब हम डुप्लीकेट नहीं करते, हम करते हैं सिंपल क्रिएट, राइट। आप देख सकते हो एग्जिस्टिंग एड सेट सब सेट है, जस्ट करो कंटिन्यू और इसको चेंज कर दो। सपोज अब मैं यूज कर रहा हूँ वीडियो, तो इसको कर देते हैं वीडियो वन और कराउजल आ रहा है ऑप्शन, देखो कराउजल या सिंगल इमेज और वीडियो। तो सपोज मेरे को चाहिए सिंगल इमेज और वीडियो, ठीक है, और इसको करते हैं यहाँ से क्लोज और आ गया ऐड मीडिया, तो ऐड मीडिया ऐड वीडियो और जो मेरे पास ऑलरेडी वीडियो है वही वीडियो मैं ले लेता हूँ। आपके पास अगर नहीं है वीडियो तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हो, ठीक है। मेरे पास अकाउंट में ऑलरेडी पड़ी है तो मैं वही यूज कर ले रहा हूँ और इसको मैंने किया कंटिन्यू और फिर आप यहाँ पे अपना टेक्स्ट लिख दोगे, जो भी आपको टेक्स्ट लिखना है, ठीक है। और देन आप यहाँ पे अपना वेबसाइट यूआरएल ऐड कर दोगे जैसे हमने पिछले एड सेट में किया था। तो मैं काम करता हूँ, सिंपल से कुछ भी ऐसे लिख देता हूँ, या एक काम करते हैं लोरम इप्सम टेक्स्ट उठाते हैं और वो लिख देता हूँ, ठीक है। आप बढ़िया से लिखोगे जैसे हमने पहले लिखा था। अभी मैं जस्ट ऐसे ही उठाता हूँ और लिख देते हैं, ठीक है। और इसको हम कर देते हैं यहाँ से रिव्यू। अब ऑप्शन आ रहा है देखो सेव टू ड्राफ्ट, तो इसको सेव करो और इसको कर दो अब पब्लिश, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। तो अब हम बना चुके हैं एक कैंपेन और उस कैंपेन के अंदर एक एड सेट और उस एड सेट के अंदर हमने चार ऐड बनाई और दो एड्स हमने देखा बना के डुप्लीकेट करके और एक ऐड हमने बनाना सीखा फ्रॉम स्क्रैच क्रिएट करके, राइट। तो अब मैं वापस अगर कैंपेन में जाऊं, इसमें जाऊं, आप देख सकते हो ये रहा मेरा एड सेट और इस एड सेट के अंदर है चार एड्स, ठीक। अब सपोज करो मुझे एक और एड सेट बनाना है। ये जो एड सेट था इसमें क्या था, ऐसे लोग थे जिनका इंटरेस्ट था बॉडी बिल्डिंग में और एज थी 18 टू 24। अब सपोज करो मैं एक और एड सेट बनाना चाहता हूं और उसमें मैं ऐसे लोगों को टारगेट करना चाहता हूं जिसका इंटरेस्ट हो फिजिकल फिटनेस में और उनकी एज हो 18 टू 24। तो अगेन मेरे को सिंपल सा काम करना है, मैंने एड ग्रुप सेलेक्ट किया और इसे किया मैंने डुप्लीकेट और डुप्लीकेट। बहुत ही ज्यादा सिंपल है, कोई मेहनत नहीं करनी। और सबसे पहले तो ये मैं एड सेट चेंज करूंगा, है ना। इसमें मैं किसे टारगेट कर रहा हूं, जिनका इंटरेस्ट है फिजिकल फिटनेस, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे Physical fitness 18 to 24। यहाँ से बजट चेंज करना है तो बजट चेंज कर लूंगा। मैं नीचे आता हूं, बॉडी बिल्डिंग है इसको हटाता हूं और इसको मैं लिख देता हूं फिजिकल फिटनेस। ठीक है, ये आ गया फिजिकल फिटनेस और ऑटोमेटिक प्लेसमेंट, ठीक है, बाकी सब सेम, और इसे मैं कर देता हूं पब्लिश। बहुत ही ज्यादा सिंपल। ठीक है, हमने क्या किया, उसी एड सेट को डुप्लीकेट किया और उसकी ऑडियंस चेंज कर दी। ठीक है, देखा आपने कितना आसान है। सो एक बार ये पब्लिश हो जाएगा तो आप देखोगे कि अब हमारे पास एक कैंपेन होगा और उसी कैंपेन के अंदर हमारे पास होंगे दो एड सेट, और जो हमने दूसरा एड सेट डुप्लीकेट किया है उसके अंदर पहले से ही चार ऐड होंगी जो कि पहले से जो हमारे पास एड सेट था उसके अंदर थी। ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पे आपको एड्स भी दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो पहले एड सेट था उसी की सारी एड्स यहाँ बाय डिफॉल्ट डुप्लीकेट होके आ गई होंगी। एक सेकेंड, ये कंप्लीट हो जाए पब्लिश। ये कुछ एरर दिखा रहा था तो एक बार इसे क्लोज करते हैं। नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखो पोस्ट हो चुका है सही से। अब अगर मैं इसे क्लिक करूं, एक बार दोबारा जाते हैं, कैंपेन में मैं गया, ये रहा मेरा पहला कैंपेन ब्रांड अवेयरनेस। अब इसमें देखो पहले बस बॉडी बिल्डिंग था, अब एक और आ चुका है which is physical fitness. Physical fitness अगर इसे क्लिक करूं तो आप देखोगे कि यहां पे ऑलरेडी चार एड्स हैं। ठीक है, तो अब आप चाहो तो इन एड्स को यूज कर सकते हो या फिर इन्हें अगेन जैसे हमने पहले सीखा था डुप्लीकेट करके नया एड बना सकते हो। ठीक है, तो ये बहुत ही बेसिक, बहुत ही सिंपल था। क्या था ये कि एक कैंपेन के अंदर कैसे आप मल्टीपल एड सेट बनाओ और कैसे मल्टीपल एड सेट के अंदर आप मल्टीपल एड्स बना सकते हो। तो यहाँ पे दो एड सेट हो चुकी हैं। अगर मुझे तीसरा एड सेट बनाना है तो वो भी बहुत आसान है। अगेन इसे डुप्लीकेट करूंगा मैं और ऑडियंस चेंज कर दूंगा, नाम चेंज कर दूंगा, मेरा नया एड सेट बन जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हो कितना ज्यादा सिंपल है। ठीक है जी, so that's it from this lesson. इस लेसन में आपने सीखा कि कैसे आप एक कैंपेन के अंदर मल्टीपल एड सेट और उन एड सेट्स के अंदर कैसे आप मल्टीपल एड्स बना सकते हो। ठीक है, थैंक यू सो मच। एक मैंने वीडियो कुछ लेसन पहले आपको बना के भेजी थी ऑन एबी टेस्टिंग कि क्या क्या Facebook में एबी टेस्ट हो सकता है। So please watch that video again अगर आपको एबी टेस्टिंग के बारे में और जानना है। ठीक है, थैंक यू सो मच।